हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं rajcomics में THRILL HORROR SUSPENSE series का कॉमिक विशेषांक TEHALKA का दूसरा भाग। और इस कॉमिक्स की रिक्वेस्ट करी है मिस्टर वेद प्रकाश ने। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इसकी लाश हवेली में कहीं दफना देते हैं पगले, तुम्हारा क्या विचार है? जल्दी करो जल्दी। लोखा और पंगा ने लाश उठा ली और बिरजा कहीं से कुदाल उठा लाया। मरने से पहले बुड्ढा हमारी अय्याशियों का रास्ता तो खोल गया। भैया हमारी बात मान लेते तो। चारों ओर छा गई घोर निस्तब्धता। कुदालों के चलने की आवाज़ सीधे दिल में उतर रही थी। खट खट खट। छह फुट की कब्र खोदने में कितनी देर लगनी थी। लाश दफन करने में मेरी मदद कर बिरजा, चला जल्दी कर। भैया का कत्ल करके अच्छा नहीं किया चंडू ने। लाश को उठा लिया उन्होंने। अगर मान जाता तो उसकी यह गत ना बनती। उस खौफनाक बदलाव पर किसी का ध्यान नहीं था। चंदू, कुछ अजीब सा लग रहा है लाश में। लाश एकाएक हल्की हो गई है। कब्र से एक ही फुट पीछे ही लाश शैतानों के हाथों से छूटकर तिनकों की तरह बिखर गई। यह क्या हुआ? खाक! उफ! आतंक से बढ़ गए सबके नेत्र। चंडू, लाश! लाश गिर गई। उफ! पसीने से नहा उठे बिरजा, पंगा और लोखा। लाश की एक हड्डी तक साबुत ना बची। ची ची! मोम की तरह पिघल गई थी लाश। ऐसा करिश्मा मैंने अपनी पूरी जिंदगी में आज तक नहीं देखा। प्रोफेसर की लाश मोम की तरह पिघल गई। यह ठीक नहीं हुआ, यह ठीक नहीं हुआ। अब कब्र में किसको दफनाए? दफनाने के लिए बचा ही क्या है यहाँ? चंडू पगले, मेरी मानो तो यंत्र वंत्र का चक्कर छोड़ो और निकल चलो इस हवेली से अभी। तू क्या पागल हो गया पंगा? जिस चीज़ के वास्ते इतना बखेड़ा किया, कहता है चक्कर छोड़ दें उसका। तू बोल पगले। हाँ, अब तो यंत्र को यहाँ छोड़ने का सवाल ही नहीं उठता, बल्कि अब तो हवेली भी छोड़ने का सवाल नहीं उठता। सब कुछ अपनी आंखों से देखने के बाद भी तो ऐसा बोल रहा है चंडू। भूल जाओ अब अब सब इस बात को और चलो। मेरी तो बुद्धि उलट गई है। प्रोफेसर TEHALKA की लाश पानी की तरह कैसे बह गई? आकर वापस आकर पांचों ने प्रोफेसर TEHALKA के वार्डरोब से वह यंत्र ढूंढ निकाला। अब वह दिन दूर नहीं है साथियों, अब दौलत के ढेर लगे होंगे हमारे कदमों में। पगला, इस यंत्र को कंट्रोल होते तुमने देखा है, क्योंकि प्रोफेसर ने उस वक्त हमें अपने निकट नहीं आने दिया था। लोखा बोला, पगले, आज हमारी मेहनत पर उस इंस्पेक्टर के कारण पानी फिर गया। कल रात उस नुकसान की भरपाई हो जानी चाहिए। लेकिन कल रात के चक्कर में आज की रात क्यों बर्बाद की जाए? अभी रात का सवा बजा है, तब तक सुबह तक नींद पूरी हो जाएगी सबकी। टिक टिक, नी, नींद के नाम से ही मुझे नींद आने लगी है। मैं ज़रा सुसु होके आता हूँ।
और अभी बिरजा को बाहर गए कुछ ही क्षण बीते थे कि पूरी हवेली उसकी चीख से ठर्रा उठी। पगले, चंडो! बिरजा, ये तो बिरजा की चीख है, क्या हुआ उसे? बदवाज सा बिरजा दरवाजे पर या टकराया उससे। पगले पगले, वो वो, उफ, आ, चंडू! क्या हुआ तुझे? क्या हुआ? बोल बोल। आतंक से मरे जा रहे बिरजा ने मानो यह कहकर बम विस्फोट किया। प्रोफेसर तहलका तहलका की लाश चलती हुई देखी है मैंने। क्या? होश उड़ गए, मुँह खुले के खुले रह गए थे सबके। कुछ ही देर में सब उस स्थान पर थे। वहाँ उस पेड़ के पीछे गायब हो गया प्रोफेसर। चंडू, जा देख करा। वह लौटा। बताने लायक तो वहाँ कुछ भी नहीं है। बिरजे, तुझे वहम हुआ होगा। नहीं, उसे वहम मत समझना पगले, वहम मत समझना इसे मेरा। सभी की आँखों में चिंता की परछाइयाँ मंडराई। पगले, मुझे लगता है हम किसी भूतिया लफड़े लफड़े पचड़े में पड़ गए हैं। पंगा ठीक कहता है, वरना प्रोफेसर की लाश क्यों पिघल गई? झल्लाया सा चीख पड़ा पगला, बको मत लोखा। यह हवेली भूतिया प्रसिद्ध ज़रूर है, लेकिन यह मत भूलो, पंगे की आज तक मेरे भैया का कुछ ना बिगाड़ा, बिगड़ा था यहाँ। बिगड़ने के बाद तो बिगड़ सकता है अब। क्या मतलब है तेरा पंगे? प्रोफेसर मरकर भूत बन गया है, मैं यही कह रहा था। पगला हवेली की तरफ़ पलट गया। मैं अंदर सोने जा रहा हूँ, तुम अपनी रात यहाँ काली कर सकते हो। फिर उस रात ऐसा कुछ ना हुआ जो उल्लेखनीय हो। कई मिलों व कंपनियों के मालिक सेठ प्रताप सिन्हा का शानदार बंगला उस समय सन्नाटे में डूबा हुआ था। अपनी ड्यूटी पर पूरी तरह से मुस्तैदी से पहरा देता गार्ड एकाएक कुछ चौक, कुछ सुनकर चौंक पड़ा। कौन रो रहा है? गेट से बाहर रुदन वाली दिशा की ओर झांका उसने। बंगले की दीवार के साथ लगा बैठा ये कौन रो रहा है? गेट खोलकर बाहर निकला वह। उफ, ऐसे रो रहा है जैसे कोई भटकती रूह हो। ये यहाँ रहेगा तो मेरे रोंगटे आपस में कुश्ती लड़ते ही रहेंगे। भागता हूँ इसे, भगाता हूँ इसे यहाँ से। ए! उस कड़कदार आवाज़ को सुनकर भी वह हिला तक नहीं। एक झटके से कंबल खींच फेंका उसने। बहरा बहरा भी है क्या? और बस मुँह से चीख निकलते निकलते रह गई। कौन हो तुम? गार्ड के गाल पर पड़ने वाला वह तमाचा इतना ज़बरदस्त था कि कई फुट ऊपर उछल गया वह। चटाक! खून से नहा गया गार्ड। दिल पसलियों से ठोकरें खाने लगा। उफ, नहीं। मुर्दे का रुदन तीव्र हो उठा था। राइफल कंधे से उतार तो ली उसने, पर फायर नहीं कर सका वह। नहीं, छोड़ दो मुझे। आ आ! बंगले के भीतर एक झटके के साथ खुली सेठानी की आँखें। कौन है? <laughs> आ! शैतानों का जाल था चप्पे चप्पे पर फैला। खच! सेठ प्रताप सिन्हा। हे भगवान, ये क्या बला है? उफ, गॉड! मौत का खेल खेलने वाले मौत के शैतान। काट काट आ आ, बचाओ! प्रताप सिन्हा का लड़का शत्रुघ्न सिन्हा। पापा की चीख, कुछ गड़बड़ है बंगले में।
तीन बार घूमा, नंबर था सौ। कमरे से बाहर निकलते ही रोंगटे खड़े हो गए उसके। नो! बुरी तरह उछलकर कलाई से दबोच लिया शैतान ने शत्रुघ्न सिन्हा को। आ! पूरा का पूरा ही निकल गया शैतान उसे। आश्चर्य, घोर आश्चर्य। पूरी सेब के साथ गायब हो गया कंकाल पंजा। कीमती वस्तुएँ उसका आहार थी क्या? एक के बाद एक निकलता चला गया वह कीमती वस्तुएँ। उसका पेट था या कुआँ? मुर्दे को भी जेवरों से प्यार था। फिर भी रो रहा था कमबख्त। लुटेरे भूतों की ये लूट अनोखी थी। इंस्पेक्टर ब्रजेश नंबूरी, बंगले को चारों तरफ़ से, चारों ओर से घेर लो, क्विक मूव। किंतु मौत व तबाही के अलावा उन्हें वहाँ कुछ नहीं मिला। छह हुए उसी रात सेठ धर्मेंद्र था मुर्दों, मुर्दे के पंजे में जकड़ा। बचाओ मुझे इस मुर्दे से, आ! सेठ के बंगले से एक एक कीमती चीज़ गायब हो गई। फिर लाला अनिल कपूर, बचाओ बचाओ। शेर दिल सुनार सलमान खान, अरे मेरी पूरी तिजोरी खा गया, नहीं, आ! दहशत से मर गया सुनार सलमान खान। कंकाल पंजे ने ना बख्शा था लाला मक्खी चूस जितेंद्र को भी। इब मेरा और पीसों का क्या होगा? आ! पीसों मतलब पैसों का। इन घटनाओं ने खोपड़ी नचा के रख दी थी इंस्पेक्टर नंबूरी की। हर रात एक महानतम लूट, हर रात कई हत्याएँ। किसी ने देखा तक नहीं दरिंदे लुटेरों को। क्या गुत्थी है ये? ये आपको हम बताते हैं। हा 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 इतने भयानक अटास कच्चा गिरोह ने कभी न लगाए थे। दौलत दौलत दौलत! पगले देख, तेरे भैया ने इस दौलत को ठुकरा कर कितनी बड़ी गलती की थी। इसमें उनका कोई दोष नहीं है चंडू। भैया की किस्मत में यह सुखी नहीं लिखा था। पगले लोखा पंगे बिरजा, लाशों के ढेर लगाकर सारा शहर लूट लेंगे हम और कोई छू तक ना पाएगा हमें। पुलिस तो अभी तक ये भी नहीं जान पाई कि ये सब हो कैसे रहा है। हा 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 हा। प्रोफेसर TEHALKA, भगवान तुम्हारी आत्मा को शांति दे। हा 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 हा। सबकी नहीं, खिड़की की ओर देखते ही चीख निकल गई बिरजा की। प्रोफेसर, उफ! तूफ़ान की तरह दरवाज़ा खोलकर पहुँचा वह उस जगह। कहाँ गया प्रोफेसर? अभी यहीं देखा था मैंने उसे। क्या हुआ बिरजा? बिरजे? प्रोफेसर कुछ देर पहले यहाँ इस खिड़की पर खड़ा था। पंगा खींच कर बोला, तुझे तो सचमुच वहम हो गया बिरजे। बार बार प्रोफेसर तुझे क्यों दिखाई दे रहा है? ये मैं नहीं जानता, मैंने जो देखा कह दिया। सब वापस लौट आए। मैं तुम लोगों को फिर कह रहा हूँ, मेरी बात को वहम मानने की भूल मत करो। प्रोफेसर को दोबारा देखा है मैंने। बिरजे की बात का कोई जवाब देता उससे पहले ही एकाएक दरवाजे के पट ज़ोर ज़ोर से हिलने लगे। पंगा लपक कर दरवाजे के निकट पहुँचा। यहाँ कोई है पगले?
दरवाज़ा कैसे आवाज़ कर रहा था? पंगा के लिए यह महान आश्चर्य के क्षण थे। अरे, इन्हें क्या हुआ? ये सब तो सो गए। पगले, चंडू, बिरजा, लोखा, क्या हुआ तुम्हें? हिला तक नहीं कोई। मस्तिष्क में आंधियाँ सी चलने लगी उसके। सबके सब एक ही क्षण में कैसे सो गए? उछल कर रह गया पंगा। बिरजा ने कुछ देर पहले प्रोफेसर को देखा था। उसके बाद दरवाज़ा एकाएक अपने आप ही हिलने लगा। और अब ये सब क्या? उफ, अनायासी धड़कनें बढ़ गई उसके दिल की। बम की तरह एक विचार उसके मस्तिष्क में फूटा। यह कहीं शैतानी शक्ति ने इन्हें सुला तो नहीं दिया, पर मैं तो जाग रहा हूँ। अपने चार चार साथियों के रहते भी पूरी हवेली में अकेला था पंगा। चंडू, उठ चंडू, क्या हो गया तुम सबको? दहशत हावी होने लगी थी उस पर। मुर्दा रो पड़ा। रोंगटे खड़े हो गए उसके। मुर्दे का रुदन सहरन बनकर दौड़ गया उसकी रगों में। कौन है? कौन है सामने आए? मुर्दे के, सॉरी, कमरे के बाहर गैलरी की, गैलरी में गूंजी ठक ठक की आवाज़। हवेली में तो इस समय और कोई नहीं है। फिर फिर ये कौन आ रहा है? कहीं प्रोफेसर तो नहीं? नहीं नहीं। होश उड़ गए पंगा के। बाहर से कदमों की आवाज़ें निरंतर निकट आ रही थी, पर उसकी हिम्मत न हुई कि वह बाहर झाँक कर भी देख पाता। चंडू उठ, पगले उठ, लोखा बिरजा, वे, वे आ रहा है। बूटों की ठक ठक दरवाजे पर आकर रुक गई। फिर खून बढ़ रहा था पंगा की ओर। दहशत सवार होती गई पंगे पर। वह दृश्य देख खून एक इंसान के रूप में परिवर्तित हो रहा था और जैसे रुक गई पंगा की सांस भी। तो तुम आज के बाद तुम में से एक अब हमेशा के लिए सो जाएगा। आगे बढ़ी प्रोफेसर की लाश। नहीं, आज तेरा नंबर है पंगा, हवेली में ही बनेगी तुम सबकी कब्रें। पीछे हटते पंगा को मुर्दे ने दबोच लिया। नहीं, छोड़ दो, छोड़ दो मुझे, आह बचाओ। इससे इससे पहले किसी की नींद नहीं टूटी। अरे ये एकाएक नींद कैसे आ गई थी? और ये सब भी? ओह आह, बारी बारी से सबको होश आ गया। क्या हुआ था हमें? हम सो कैसे गए थे? जिस प्रश्न ने खुद मेरे दिमाग उलझा रखा है उसका जवाब मैं कैसे दे सकता हूँ तुम्हें? लोखा के मुंह से चीख निकली, पंगा, पंगा मर गया। पंगा की लाश के निकट पहुंचकर बुत में बदल गए सभी। ये तो सचमुच गया, मर गया रे। के, कैसे कैसे मर गया ये? सभी के चेहरे पर शैतान नाच रहा था। बिरजा, जब हम होश में आए तो हम जाग रहे थे। जाग नहीं रहा था, उसी पल होश में आया था। तुम सबकी तरह ही होश खो बैठा था मैं भी। बिरजा पर भूत सवार होने लगा। प्रोफेसर की लाश को दो बार यूं ही नहीं देखा मैंने। ये काम उसी का है चंडू, ये काम उसी का है।
डॉल्फिन पीक का वह एरिया अपनी खतरनाक घाटियों के लिए प्रसिद्ध है। डॉल्फिन पीक की ओर जाने वाली सड़क का वह हिस्सा एकाएक पुलिस ने घेर लिया। इंस्पेक्टर ब्रजेश नंबूरी अपने पूरे पुलिस या रौब दौब के साथ उस दर्रा घाटी के मुहाने पर आ पहुँचा। हवलदार सुरेश, जब तक पुलिस का काम पूरी तरह खत्म न हो जाए, डॉल्फिन पीक की ओर एक भी टूरिस्ट नहीं पटकना चाहिए। Yes sir. Mister Dinesh Semwal, हम सही जगह पर हैं। निशानी के लिए पत्थर यहाँ मैंने रख दिया, मैंने ही रखा था। धमाका इसी घाटी से गूंजा था। उसके बाद आग और धुआँ। मैं ये नहीं कह सकता कि खड्डे में बस गिरी है, कार या जीप या कुछ और। यह पता लगाना अब हमारी ड्यूटी है मिस्टर दिनेश। नहीं जानता था नंबूरी कि उसके दिमाग को कितना बड़ा झटका लगने वाला है। ना जाने किसकी बदनसीबी उसे खींच ले आई डॉल्फिन के मौत के इन दर्रों में। हवेली में पंगा की लाश को दफनाने के दफनाने के सिवाय अब कोई चारा न बचा था उनके पास। पंगा की मौत ने हिला दिया मुझे पगले। अगर तुम बुरा ना मानो तो एक बात कहूँ। कहो, क्या कहना है? प्रोफेसर के उस महान यंत्र की बदौलत काफ़ी दौलत बटोर ली हमने। क्यों ना अब? तू तो पागल हो गया बिरजा। चंडू ने बीच में ही बात काट दी। पंगा की मौत सिर्फ़ दहशत से जुड़ी हुई है, जैसे तू मरा जा रहा है प्रोफेसर के भूत के डर से। हमारे डर से ही जन्म होता है भूतों के विभिन्न रूपों का, और डर के ये विभिन्न रूप ही हमारी जान ले लेते हैं। लोग कहते हैं कि भूत ने मार डाला बेचारे को। भूल जा, अब कुछ नहीं होने वाला यहाँ। हवेली के भीतर वापस चलो। पगला, वह यंत्र तो सुरक्षित है ना तेरे पास? आज रात मैं कोई बड़ा हाथ मारने के चक्कर में हूँ। आज रात नहीं चंडू, पंगा की मौत से आज सबका मन उखड़ा हुआ है। ठीक है भाई, ठीक है, जैसी पंचों की राय। लेकिन ये क्या, हवेली में प्रवेश करते ही सब एक एक कर लुढ़कते चले गए। आह, उफ, मेरा सिर चकरा रहा है, मेरी आँखों के आगे ये अंधेरा, आ नहीं। साए साए कर उठी लोखा की कनपट्टियाँ कनपटियाँ। ये ये सब क्या हो रहा है? क्या हुआ इन्हें? चंडू, पगले, बिरजे। कच्छा गिरोह के एक क्रूर हत्यारे की टांगें बुरी तरह कांपने लगी। ये ये स्थिति तो ठीक वही है। पंगा की मौत के, मौत से पहले हम सब भी इसी तरह बेहोश होकर गिर पड़े थे। विचारों का विस्फोट। मैं मैं बेहोश होकर क्यों नहीं गिर पड़ा? एक भयानक चित्कार हुआ, तभी दरवाजे से अंदर बह आया वह खून का वही सैलाब। और खून ने रूप लिया प्रोफेसर तहलका के शैतानी शरीर का। प्रोफेसर तहलका की लाश देखकर तो छक्के ही छूट गए पट्टे के। प्रोफेसर, तुम तुम मौत से पहले ही क्यों मरा जा रहा है तू हत्यारे? और बस यही सूझा उस बेरहम को। नहीं, तू मुझे नहीं मार सकता, तू मुझे नहीं मार सकता। नारियल की तरह खपच्चियों से मासूम निर्दोष लोगों के सर फोड़ देने वाले शैतान से यह उम्मीद ना तो ना थी। बचाओ बचाओ, कोई है कोई है। बस मौत थी वहाँ। आ! <laughs> इंस्पेक्टर नंबूरी का घूसा मेज की सतह पर इतनी ज़ोर का पड़ा कि मेज पर रखी समस्त चीज़ों को भूकंप का सामना करना पड़ा। एक भूकंप था खुद नंबूरी के चेहरे पर भी। कच्चा गिरोह अब ज़्यादा दिनों तक जीवित नहीं रहेगा, पर खच्चे उड़ा दूँगा मैं उस गिरोह के। हवलदार संपूड़ा, इंस्पेक्टर केशव हिरवानी, हवलदार विक्रम सिंह, हवलदार बीजूनाथ, हवलदार कोरा सिंह के शव पोस्टमार्टम के बाद उनके परिवार वालों को सौंप दिए जाएँ और घाटी से निकली जीप के परखच्चे, नंबर प्लेट और तमाम सबूत फॉरेंसिक जाँच के लिए भेज दिए जाएँ। पूरी रिपोर्ट में कमिश्नर साहब को कच्चा गिरोह नेस्त नाबूद करने के बाद ही पेश करूँगा।
हवेली पर मौत की छाया पड़ चुकी थी। लोका की मौत ने सबके दिलो दिमाग में हलचल मचा दी थी। पंगा के बाद लोका भी गया और हम एकाएक ही जादुई नींद में सो गए। जादुई शब्द इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्यों कर रहा हूँ मैं क्योंकि अभी तक हम इस नींद का रहस्य तक नहीं जान पाए हैं। शंकित निगाहों से पगला को घूरता कह उठा चंडू, पगले, कहीं ऐसा तो नहीं कि अपने भैया के मौत का बदला लेने के लिए तू ही एकाएक हमको खत, हम सबको खत्म कर रहा हो? क्या बकता है चंडू? तेरा दिमाग खराब हो गया है। तुझे इसी बात का शक है ना कि यह यंत्र मेरे अधिकार में है? ले, रख इसे अपने पास और अगर अब हम में से कोई फिर कोई मारा जाए तो दोष मुझे मत देना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं TEHALKA के तीसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।